आगे बढ़ेंगे बात एक और एहम खबर की अमरित सर में मुस्तैद B.S.F. जवानों ने जोन घुसपैट की साज़श को नाकाम किया है बीती रात करीब साड़े आठ बजे पाकिस्तान की तरफ से जोन आता देख जवानों ने उस पर फाइरिंग की आज सर्च ऑपरेशन के दरान एक जोन और सफेद रंग का एक बैग मिला है बैग खोलने पर उसे एक बड़ा पाकेट और एक टेप बरामद हुआ तो तस्वीरें आप देख सकते हैं बीती राच साढ़े आठ बजे के आसपास अमरित प्रेक्टर में ये ड्रोन लोकेट किया गया बैएसेफ के मुस्तैद जवानों ने जम कर उस पर फाइरिंग की और आज सुभा जब सर्च ऑपरेशन चलाय गया तो उस दोरान ये तस्वीर सामने आई जहां ये ड्रोन फाइरिंग में धराशाई हुआ और इसके साथ बंधा हुआ एक सफेद रंग का पाकेट मिला है आपको बता दे राच साढ़े आठ बजे ड्रोन से घुसपैट करने की कोशिश पाकिस्तान द्वारा की जा रही थी जिसे हमारे मुस्तैद B.S.F. के जवानों ने जवाब देते हुए धराशाई कर दिया है सर्च ओपरेशन के दोरान प्रतिबंधित पदार्थ इस जोन के साथ अटैच था वो बरामद हुआ है एक सफेद रंका एक बैग और एक बड़ा पकेट और एक टेप इस बैग बरामद हुआ है आगे बढ़ेंगे खबर ले से आपको देंगे जहाँ यूद कॉंग्रेस के अध्याक्ष तंडूप नोर्बू चीता और कॉंग्रेस माहसाचेव सेरिंग अंचक के साथ हिल काउंसल में विपक्ष के नेता सेरिंग ने लेह में एक प्रेस कांफरेंस को संबोधित किया नामग्याल ने कहा कि अब समय आ गया है कि केंद्र सरकार चार सूत्री एजेंडे पर चर्शा के लिए केडिये और अपक्स को आम अंतरित करें नामग्याल ने कहा कि लदाख क्षेतर की सुरक्षा के लिए छटी अनुसूची सबसे महत्वपूर्ण है नौर्बू ने कहा कि लदाख कैंपिस बजट के तहट लदाख की किंद्र सरकार की फंडिंग से ज्यादा भुक्तान कर रहे है झीए लोगे जाट मंने कärडिके जाटकी कार जाट कि शटीमाश की ने हो रहे है सबस्टबू को उर्च मसा भलताहियों से पलाट के लंडिंग क काल डब करतार की साम अनुसूची को बढ़िन में लोसा लदाएिया यह कमसे पां सी लद carta को आटे लो गुशंत और घृडशी मोग नगश कबी है तरह को अधर कुन कि तो भागस और चाहने, सिपलीडलाह लेभ लुट लोग पूbn को Сुन कि अचसी भागसी। ढरивает कि मोग भून को अधर बाओन टांओ बाद राने, उन्हेक का झें लोग लग दो刃 एक डाएनगा, फ्योब्पस्त it's aanti are ज dB e عफ जाटति से जाल जाय। लाड़से टी लाट धांशजब्न जाओ सीफ हित राल जाट का जॉपग मिनने जाटति से जॉट्चए साल मुछति कि लाड़से लाटति से का जॉट्चश्त को जाटति से का 1 mm सब्सक्राइब कर दोड़ा जिले में इस सरक हाथसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई है इस सरक हाथसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई है